Pankaj Tripathi को हम सबने देखा है सीरियस और कॉमेडी रोल्स करते हुए, लेकिन उन्हें ना never seen before वे में हम देखने वाले हैं Film Kadak Singh में। और आज हम इसी Film का trailer review करने वाले हैं। ट्रेलर के बारे में बात करें तो इसमें से स्टोरी का थोड़ा बहुत समझ आता है कि pankaj tripathi के कैरेक्टर का मेमोरी लॉस हो जाता है, जिसके बाद वो डायरेक्ट हॉस्पिटल में दिखाए जाते हैं with no memory of the past. यहाँ आते हैं स्टोरी में कई characters from children to boss, girlfriend to colleague. ये चार एंगल्स में स्टोरी टेक प्लेस करेगी कि आखिर मेमोरी लॉस के पहले pankaj tripathi का कैरेक्टर था क्या। आज बच्चे बोल रहे हैं कि वो इतने स्ट्रिक्ट थे कि वो उन्हें kadak singh बोलते थे। अब ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि मूवी कैसी होगी, क्योंकि ट्रेलर तो कुछ नहीं दे रहा हमें एंड सस्पेंस में छोड़ रहा है with its twist and turns. Film में pankaj tripathi तो होंगे एज kadak singh, बट उनके अलावा संजना संघी भी नजर आएंगी उनकी बेटी की रोल में। वेल, मूवी के बारे में पता चलता है कि pankaj tripathi के कैरेक्टर का रियल नेम एस के श्रीवास्तव होगा, जो कि मेमोरी लॉस से पहले थे joint director of department of financial crimes and वो किसी बड़े चिट फंड को अनरावल करने वाले थे। तो जाहिर सी बात है कि स्टोरी में लेयर्स काफी सारी हैं, from different narratives to actual case. अब ऐसी सस्पेंस थ्रिलर्स में कुछ भी हो सकता है। कोई भी सस्पिशियस कैरेक्टर एक्चुअली अच्छा हो सकता है, वेरास कोई भी कैरेक्टर सरप्राइज कर सकता है। And Kadak Singh is successful in creating interest with its story. Well, movie के ट्रेलर हाल ही में is in international film festival India and movie screen भी सबसे पहले वही होने वाली है। एंड इसकी रिलीज डेट पर बात करें तो ये थिएटर्स में नहीं बट ओटीटी पर आएगी on eighth December on Zee five. Movie पर pankaj tripathi ने बात करते हुए रिवील किया कि Kadak Singh is truly different from all the roles and characters he did until now and वो दिखकर आ रहा है ऑन स्क्रीन। लास्टली हम एक्साइटेड है for a fast paced suspense thriller, तो वेट करते हैं एट्थ दिसंबर का। वेल, अगर आपने kadak singh का ट्रेलर देखा है तो आपको कैसा लगा, do let us know in the comments.